तो आज हम इंडियन सिनेमा की तरफ से आने वाली 10 Big Budget फिल्मों के बारे में बात करने वाले हैं, जिन फिल्मों को 350 करोड़ से लेकर 3500 करोड़ के बजट पर बनाए जा रहे हैं। ये फिल्में बॉक्स ऑफिस के सारे रिकॉर्ड तोड़ने का दम रखती हैं, क्योंकि फिल्म को बहुत ही बड़ी स्केल पर तैयार किया जा रहा है। तो चलिए देखते हैं इस लिस्ट में कौन-कौन सी फिल्में हैं। लाइक का बटन दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 10 पर है Kanguva. यह film historical action drama film है जिसे शिरुथाई सीवा डायरेक्ट कर रहे हैं। फिल्म में सूर्या के साथ साथ दिशा पाटनी भी मुख्य भूमिका में हैं और लॉर्ड बबी देओल फिल्म के मुख्य खलनायक की भूमिका निभा रहे हैं। फिल्म का बजट 350 करोड़ होगा। यह 2024 की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक है और इसकी शूटिंग पूरी हो चुकी है। यह फिल्म अप्रैल 2024 में रिलीज होगी और फिल्म 3D और आईमैक्स फॉर्मेट्स में भी आ रही है। नंबर 9 पर है हाउसफुल 5। हाउसफुल 5 हाउसफुल फ्रेंचाइज की पांचवीं फिल्म होगी। यह इंडियन सिनेमा की सबसे महंगी कॉमेडी फिल्म होने जा रही है, जिसको साजिद नाडियाडवाला प्रोड्यूस करेंगे। वही फिल्म को तरुण मासुखानी डायरेक्ट करने वाले हैं। हाउसफुल फिल्म में हमेशा की तरह अक्षय कुमार और रितेश देशमुख प्रमुख भूमिका में नजर आएंगे। इस कॉमेडी फिल्म का बजट 357 करोड़ होने वाला है। फिल्म को बहुत बड़ी स्केल पर बनाया जाएगा। यह फिल्म पहले दिवाली 2024 को आने वाली थी, मगर अब यह फिल्म 6 जून 2025 को आने वाली है थिएटरों में। नंबर 8 पर है War 2। यह फिल्म एक एक्शन फिल्म होने वाली है जिसे अयान मुखर्जी डायरेक्ट कर रहे हैं, जो पहले भी ब्रह्मास्त्र पार्ट 1 जैसी बड़ी बजट वाली फिल्म को डायरेक्ट कर चुके हैं, जो कि बॉक्स ऑफिस पर अच्छी कमाई की थी। यह मूवी 2019 की ब्लॉकबस्टर वार का सिक्वल होगा, जिसकी बजट 174 करोड़ थी, जबकि War 2 को 400 करोड़ के बजट पर बनाया जा रहा है। फिल्म को आदित्य चोपड़ा प्रोड्यूस कर रहे हैं। वहीं यह यश राज फिल्म्स के बैनर तले तैयार हो रही है। फिल्म के लीड रोल में सुपरस्टार ऋतिक रोशन, जूनियर एनटीआर और कियारा आडवाणी नजर आएंगे। यह फिल्म 13 अगस्त 2025 को पैन इंडियन स्केल पर रिलीज होगी। नंबर 7 पर है स्पिरिट। ये फिल्म एक एक्शन फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को संदीप रेड्डी वंगा डायरेक्शन देने वाले हैं, जिनकी आखिरी मूवी एनिमल एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर रही है। 900 करोड़ प्लस का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन करके ये फिल्म प्रभास की करियर की 25वीं फिल्म होगी। फिल्म के अंदर प्रभास एक सिंसियर कॉप का रोल प्ले कर रहे हैं। फिल्म का बजट रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग 400 करोड़ प्लस होगा। ये फिल्म 2025 तक आने वाली है। फिल्म टोटल 8 भाषाओं में रिलीज होने वाली हैं।
प्रभास की most anticipated pan India film को टी सीरीज और भद्रकाली पिक्चर्स मिलकर प्रोड्यूस कर रही हैं, तो क्या ये फिल्म भी एनिमल की तरह दमदार बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर पाएगी? आप सभी को लिखकर बताना है। नंबर सिक्स पर है पुष्पा टू द रूल, जो 2021 में आई blockbuster pan India film Pushpa the rise का सिक्वल होगी। पुष्पा टू एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जिसको डायरेक्टर सुकुमार बड़ी स्केल पर तैयार कर रहे हैं। बात करें फिल्म के बजट के बारे में तो फिल्म का बजट 450 करोड़ होगा, जबकि पहले भाग का बजट 170 करोड़ था। पुष्पा टू फिल्म 2024 की सबसे बड़ी फिल्म होने वाली है कमाई के मामले में, ऐसा ऑडियंस का मानना है। तो क्या ये फिल्म 2024 की हाईएस्ट ग्रोसर फिल्म बन पाएगी? आप सभी को लिखकर बताना है, हाँ या ना करके। पुष्पा टू फिल्म में अल्लू अर्जुन के साथ फहाद फाजिल और रश्मिका मंदना जैसे एक्ट्रेस नजर आने वाली हैं। ये फिल्म 15 अगस्त 2024 के मौके पर आ रही है। नंबर फाइव पर हैं रामायण पार्ट वन। ये फिल्म एक काफ़ी बड़ी फिल्म होने वाली है जो कि तीन पार्ट्स में आएगी। फिल्म को डायरेक्टर नितेश तिवारी और रवि उद्यवर मिलकर डायरेक्ट करेंगे। फिल्म के लीड रोल्स में रणबीर कपूर, यश और साई पल्लवी दिखाई देंगी। फिल्म में रणबीर कपूर श्री राम जी के रोल में होंगे और यश रावण के रोल में और साई पल्लवी सीता माता का कैरेक्टर निभाएंगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म का बजट 500 करोड़ से 600 तक के बीच में होगा। ये फिल्म काफ़ी बड़ी फिल्म होगी जिसमें V F X Oscar winning company DNEG का होगा। ये फिल्म को काफ़ी बड़ी स्केल पर बनाया जाएगा। फिल्म का पहला पार्ट 2025 तक आने वाला है। फिल्म की शूटिंग इसी साल से शुरू हो जाने वाली है। नंबर फोर पे हैं कल्कि two eight nine eight A D। ये फिल्म एक एपिक साइंस फिक्शन फिल्म होगी जो कि एक फ्यूचरिस्टिक मूवी होगी। फिल्म में प्रभास के साथ कुछ एक्टर जैसे कि अमिताभ बच्चन, कमल हसन, दीपिका पादुकोण, दिशा पाटनी और दुलकर सलमान भी फिल्म में कैमियो रोल में नजर आने वाले हैं। फिल्म को नाग अश्विन डायरेक्ट कर रहे हैं। बात करें फिल्म के बजट के बारे में तो फिल्म को 600 करोड़ के हैवी बजट पर बनाया जा रहा है। फिल्म का बजट 600 करोड़ होगा, ऐसा फिल्म के प्रोड्यूसर ने ऑफिशियली कंफर्म किया है। जी हाँ, फिल्म का एक मिनट का टीजर जल्दी आने वाला है। रिसेंटली सीबीएफसी ने टीजर को सर्टिफाइड किया है। वैसे कल्कि फिल्म इसी साल 9 मई को आने वाली है थिएटर्स में। नंबर थ्री पर हैं S S M B twenty nine. Superstar director S S Rajamouli और महेश बाबू की एक साथ एक फिल्म आने वाली है। उस फिल्म का बजट एक हज़ार करोड़ होगा, ऐसी अफवाहें हैं। राजामौली की आखिरी फिल्म आर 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 का बजट 550 करोड़ था और फिल्म ने एक हज़ार तीन सौ सत्तर।
करोड़ का शानदार कलेक्शन किया था। ऐसा सुनने में आ रहा है कि यह फिल्म तीन भागों में आने वाली है और तीनों भागों का बजट 1000 करोड़ के ऊपर हो सकता है। यह एक अफ्रीकी जंगल एक्शन एडवेंचर फिल्म होगी जिसका शानदार डायरेक्शन एस एस राजामौली करेंगे।
ఎవడొత్తడు?
फिल्म में सुपरस्टार महेश बाबू मुख्य भूमिका में नजर आएंगे। फिल्म का प्री प्रोडक्शन काम शुरू हो चुका है और यह बड़े बजट वाली पैन वर्ल्ड फिल्म 2026 में रिलीज होने वाली है। नंबर टू पे है डबल ए ट्वेंटी टू। ये फिल्म आइकन स्टार अल्लू अर्जुन की सबसे मच अवेटेड फिल्म है, जिस फिल्म को त्रिविक्रम श्रीनिवास जैसे बेहतरीन डायरेक्टर डायरेक्ट करने वाले हैं, जो कि अल्लू अर्जुन के साथ तीन ब्लॉकबस्टर हिट मूवी ऑलरेडी कर चुके हैं। तीनों मूवी बॉक्स ऑफिस पर बहुत हिट रही थी और तीनों फिल्मों को ऑडियंस से भरपूर प्यार मिला था। ये फिल्म एक पीरियोडिक फिल्म बताई जा रही है। तेलुगु मीडिया रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इस मूवी का बजट 1200 करोड़ बताया जा रहा है। जी हाँ, इस फिल्म को 1200 करोड़ के बजट पर बनाया
Reaction.
के लिए ऐसा कहा जा रहा है। ये तो हमें कुछ महीने बाद ही पता चलेगा। ये फिल्म एक पैन इंडिया फिल्म होगी जो कि मल्टीपल लैंग्वेजेस में 2025 तक आने वाली है। पहले स्थान पर है महाभारत। यह भारतीय सिनेमा के इतिहास की सबसे महंगी फिल्म बनने जा रही है, क्योंकि इस मूवी का बजट बहुत ज़्यादा होने वाला है। महाभारत भारतीय सिनेमा की सबसे मच अवेटेड और सबसे महंगी फिल्म होगी, जिसे एस एस राजामौली डायरेक्ट करेंगे। यह फिल्म अनऑफिशियली कई बार घोषित की गई है और भारत के नंबर वन निर्देशक एस एस राजामौली का यह ड्रीम प्रोजेक्ट है। फिल्म में हमें बॉलीवुड और साउथ इंडियन सिनेमा से कई एक्टर दिखेंगे। यह एक ऐतिहासिक नाटक फिल्म होगी जो कि कुल दस भागों में आने वाली है। राजामौली ने कहा था कि फिल्म का बजट 2000 करोड़ से 2500 करोड़ के बीच हो सकता है। आप सभी में महाभारत फिल्म में किस एक्टर को देखना चाहेंगे, यह लिखकर बताएं। मेरे लिए तो इस फिल्म में नंबर एक पर रामचरण, नंबर दो पर यश, नंबर तीन पर एनटीआर और नंबर चार पर अल्लू अर्जुन और अजय देवगन को जरूर देखना है। आप सभी किस फिल्म का इंतजार कर रहे हैं, यह लिखकर बताएं। यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।